Hello everyone, सो एक डाउट है, एक question है, बड़ा इंपॉर्टेंट question है, आ सकता है आपके यहाँ भी, और ये case-based question के तौर पे भी आ सकता है, यानी कि सीधा ही आपको तीन से चार नंबर दिलवा सकता है। तो ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। खैर, इस question को हम सॉल्व करते हैं। इजी question है, इसका बस अप्रोच हमें लेना है शुरुआत में, और फिर जो है question अपने आप होते चला जाएगा। देखिए, question आपने देख लिया ध्यान से, अब मैं फटाफट इसको सॉल्व करा देता हूँ। देखिए, एक इमेजिनरी बैलेंस शीट अगर आप अपने सामने बनाओ तो वो ऐसी दिखती है। एक तरफ असेट्स होते हैं जिसमें दो चीज़ें होती हैं, करंट असेट्स और non current assets. Current assets यानी कि जिनका फ़ायदा आज से कुछ ही महीनों में मिल जाएगा, जनरली बारह महीने, और नॉन करंट असेट्स यानी कि जिनका फ़ायदा आपको लंबे समय तक मिलता रहेगा। लाइबिलिटीज़ में बिजनेस जो है ओनर्स के प्रति जो लाइबिलिटीज़ होती हैं कंपनी के केस में हम उसको बोलते हैं इक्विटी या ओनर्स फंड या शेयर होल्डर फंड्स। और उसके अलावा होते हैं आउटसाइड लाइबिलिटीज़ जो लंबे समय में रीपे करती हैं, उसको हम बोलते हैं नॉन करंट लाइबिलिटीज़ या उसी को आप डेट बोलते हो। और जो शॉर्ट टर्म में आज से बारह महीने के अंदर जनरली जो रीपे करती हैं उस तरह की आउटसाइड लाइबिलिटी को मैं बोलता हूँ करंट लाइबिलिटी। तो लाइबिलिटी साइड क्योंकि बिजनेस की ओनर के प्रति अलग लाइबिलिटी और आउटसाइडर्स के प्रति अलग लाइबिलिटी होती हैं, तो इसलिए यहाँ पे तीन चीज़ें बन गई हैं। ये दोनों आउटसाइडर के प्रति हैं और इक्विटी वाली सारी की सारी ओनर्स के प्रति हैं, ठीक है, जो शेयर होल्डर्स हैं यानी कि। और ये हमेशा टोटल इक्वल आता है। अगर आपको ये बात पता है ना तो अब ये question आपको जो है ईजी लगने लगेगा। देखते हैं, तो यहाँ पे देखो, डेट का इस बैलेंस शीट से अगर आप निकालोगे तो जितना भी पैसा आपको लॉन्ग टर्म में पे करना है तो वो होगा लॉन्ग टर्म बोरिंग्स और लॉन्ग टर्म प्रोविजंस। प्रोविजंस यानी कि एस्टिमेटेड लाइबिलिटी जो एक्यूरेटली नहीं लेकिन काफ़ी हद तक आपको लग रही है कि हाँ आपने रीपे कर दी है लंबे समय में, यानी कि कुछ सालों बाद, तो वो दोनों आप प्लस कर लोगे और डेट आ जाएगा चार लाख। नॉन करंट असेट्स यहाँ पे जो है ये पॉइंट है, फिक्स्ड एसेट्स कई बार आपको ग्रॉस अगर फिगर दे रखी है तो इसका मतलब बस ये है कि उस पर जो डेप्रिसिएशन चार्ज हो चुकी है उसको आपने अभी काटा नहीं है और आप बैलेंस शीट में उसको ग्रॉस फिगर ही दिखा रहे हो, यानी कि वही फिगर जो शुरुआत में थी जब उस एसेट को आपने परचेज़ किया होगा, ओरिजिनल कॉस्ट। लेकिन एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन वो अमाउंट होता है जो इस एसेट पे आज तक टोटल, अ, जितना ही वैल्यू का एक तरह से एसेट ये यूज़ हो चुका है। तो जैसे यहाँ पे छः लाख ग्रॉस फिक्स्ड एसेट की वैल्यू है और एक लाख एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है, इसका मतलब यही है कि नेट वैल्यू इस एसेट की कितनी रह गई आज के दिन, पाँच लाख, सिक्स माइनस वन। तो सिक्स माइनस वन कर देंगे हम, क्योंकि नॉन करंट असेट्स निकाल रहे हैं ताकि हम इसको यहाँ पे फिट कर सकें। हम बेसिकली फिट करेंगे, डेट निकाल लिया, करंट लाइबिलिटीज़ पता है तो ये दोनों तो पता लग गया, नाउ करंट असेट्स भी पता है, नॉन करंट असेट्स बस निकाल रहे हैं और फिर ये कंप्लीट हो जाएगी और बस इक्विटी रह जाएगा, वो निकल जाएगा। और अल्टीमेटली आप इसमें debt to equity ratio जो हमें निकालना है, one of the solvency ratios जो है वो निकल जाएगा। तो यहाँ पे हम नॉन करंट असेट्स निकाल रहे हैं, फिक्स्ड एसेट ग्रॉस फिगर है तो उसमें से डेप्रिसिएशन जो चार्ज करनी है वो चार्ज कर लेते हैं और नेट फिगर पे पहुँचते हैं। और नेट फिगर ही चाहिए होती है क्योंकि वही ये प्रेजेंट करने का तरीका है बस दूसरा कि हमने काटा नहीं है और उसको for the timing liability side दिखा दिया।
एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन को, लेकिन एक्चुअली आज के दिन जो नेट फिगर है हमें वही फिगर चाहिए होती है, तो इसलिए हम फिक्स्ड एसेट ग्रॉस फिगर में से एक्यूमुलेटेड माइनस करेंगे। फिर बाकी जो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट्स हैं, यानी कि जो लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट कर रखी हैं जिसका फ़ायदा हमें लंबे समय तक मिलेगा, और जो long term loans and advances हैं, एडवांसेज वर्ड आते ही आपको पता लग जाना चाहिए कि आपने पैसा दिया है, और अगर आपने पैसा दिया है किसी को लोन के रूप में या एडवांस दिया है तो आपको फ्यूचर में फ़ायदे मिलेंगे, तो वो चीज़ आपके लिए असेट है। तो और लॉन्ग टर्म है तो इसलिए नॉन करंट है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं प्लस कर ली, फिक्स एसेट्स में से एक्यूमुलेटेड माइनस कर दिया था, कुल मिला के आपके नॉन करंट एसेट्स आ गए पाँच लाख पचास हज़ार। करंट एसेट दे ही रखे हैं, करंट लाइबिलिटीज़ दे ही रखी हैं। अब आपको ये बैलेंस शीट जो है मैंने वापस से बनाई है भर के, तो आपको देखें, आप देखोगे करंट एसेट दे रखे थे, नॉन करंट एसेट आपने निकाल लिए और ये हो गए आठ लाख। अब जो साइड ये है वही साइड ये होगी टोटल, तो इसमें जो है हमें डेट पता है चार लाख, करंट लाइबिलिटीज़ दे रखा है दो लाख, टोटल है आठ लाख। तो इक्विटी क्या हो जाएगा, तो इक्विटी हो जाएगा आठ माइनस छः लाख यानी कि दो लाख। और debt to equity ratio आप निकाल दोगे, डेट का मतलब नॉन करंट लाइबिलिटीज़ और वो होगा चार लाख जो निकाला था हमने, और इक्विटी जो हमने यहाँ से डिराइव कर लिया वो था दो लाख, तो हमारा debt to equity ratio आ गया टू रेशो वन। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, अगर आपको इसमें डाउट है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन डाउट क्रिएट करता ही करता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे कंसेप्ट्स आपके जो हैं एक साथ वर्क करते हैं, और तभी मैं कह रहा हूँ कि इससे वो मल्टीपल क्वेश्चंस आराम से पूछ सकते हैं। तो ये case-based question बन सकता है बहुत आराम से, क्योंकि इससे आराम से चार पांच क्वेश्चन वो पूछ सकते हैं। सो, फ़िलहाल इस वीडियो में हमने ये क्वेश्चन बस सॉल्व किया है, और ज़रूर आप मुझे बताना और कोई डाउट हो तो व्हाट्सएप ग्रुप में, पर्सनल चैट में, या फिर अ, हमारे और भी जो तरीके हैं Instagram या कमेंट सेक्शन के थ्रू। तो आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल लगी होगी, और बाकी और कोई भी डिटेल चाहिए अगर आपको हमारी क्लासेस के रिगार्डिंग, तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके Contact Details देख के हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, और हमें बहुत खुशी होगी आपको क्लासेस प्रोवाइड करके, खासकर Accounts में। सो थैंक यू, हम मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।